पिछले 11 तारीख को जो पेपर हुआ, paper leak हो गया। पेपर शुरू होने से 2 घंटे, 3 घंटे, 4 घंटे पहले ही सभी व्हाट्सएप पर तैर रहा था।
प्रश्न पत्र वायरल हुआ है, पढ़ने वाले हैं, जिनको मिल गया है वो साक्ष्य नहीं देंगे।
आप रद्द कर दीजिए पेपर। आप बाहर आके सामने, हम छात्रों के सामने आप ये बोलिए कि भाई 4, 6, 10 महीने के अंदर हम एग्जाम करवा देंगे। हमारी 6 मांगे हैं, आप हमारी 6 मांगों को पूरा करिए, हम वापस यहाँ से चले जाएंगे।
हम लोग कर्म करने के लिए तैयार हैं, लेकिन हम लोग धांधली बर्दाश्त नहीं करेंगे।
लोक सेवा आयोग उत्तर प्रदेश द्वारा 11 फरवरी को संपन्न कराई गई समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी परीक्षा का paper leak हो जाने की खबर सामने आने के बाद अब बड़ी तादाद में इस परीक्षा में शामिल हुए अभ्यर्थी प्रदर्शन कर रहे हैं। आप देख सकते हैं Prayagraj का ये लोक सेवा आयोग उत्तर प्रदेश का प्रमुख द्वार है, जहां पर बड़ी तादाद में अभ्यर्थी जमा है और ये अपनी मांगों को लेकर प्रदर्शन कर रहे हैं। क्या मांगे हैं?
मांगे पिछले 11 तारीख को जो पेपर हुआ, paper leak हो गया। दोनों पेपर शुरू होने से 2 घंटे, 3 घंटे, 4 घंटे पहले ही सभी व्हाट्सएप पर तैर रहा था। इसकी लड़कों ने तुरंत शिकायत की गाजीपुर और अलग अलग सेंटरों पर। तो प्रशासन ने, जो कहता है कि सुशासन है, उसने उन्हीं के ऊपर उल्टा मुकदमा कर दिया। फिर अगले शाम तक, अगले दिन तक जब ये साफ हुआ कि हाँ वास्तव में पेपर जो है वहाँ खुल गया था पहले से, तब उन लड़कों के खिलाफ मुकदमा वापस ले लिया गया। केंद्र व्यवस्थापक और वहाँ जिम्मेदार लोगों पर लोकल लेवल पर कार्रवाई हुई। लेकिन इसके अलावा पूरे प्रदेश में पेपर व्हाट्सएप पर तैरा है, वायरल है, जिसकी वजह से सारे छात्र दुखी हैं और आंदोलित हैं। उनका ये कहना है कि मेरिट बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, मैक्सिमम लोगों को पेपर मिल चुका है जो इसी तरह की व्यवस्था में लगे रहते हैं।
आयोग की तरफ से कहना है कि आंतरिक जांच हो रही है।
आयोग की तरफ से छात्रों के इतने पिछले एक सप्ताह से छात्रों ने लगातार अलग अलग तरीकों से सोशल मीडिया और अलग अलग तरह से मीडिया से, Twitter हैंडल, मेल किए, अपनी मांगे साक्ष्य के साथ भेजी। तब सरकार और आयोग के कान पर थोड़ी सी जू रेंगी, उन्होंने जांच का झुंझुना दिया, जिनकी मंशा साफ नहीं लग रही है। पहले उन्होंने कहा हम एसटीएफ और आयोग की आंतरिक जांच होगी। इसके बाद अगला स्टेप उनका आता है, छात्रों का दबाव बढ़ता देख कि आप लोग हमको साक्ष्य दें, और साक्ष्य मांगने के साथ वो लड़कों का मेल, आधार कार्ड, पता और तमाम चीजें मांग रहे हैं, एफिडेविट ले रहे हैं, तमाम चीजें ऐसी मांग रहे हैं कि विद्यार्थी डर जाए कि वही उसी को आरोपी घोषित कर दिया जाए।
क्या मांगे आप लोग?
सर पेपर निरस्त हो।
आयोग तो कह रहा है कि आप साक्ष्य दीजिए, उसके बाद में हम आगे कार्रवाई करेंगे।
सर बच्चा साक्ष्य कैसे देगा सर? सर कोई भी साक्ष्य एक ही बार कोई छात्र देगा ना।
नहीं सर, ये है
साक्ष्य बदलेगा नहीं ना।
साक्ष्य मांगे जा रहे हैं तो आश्वासन दिया तो इंतजार तो हो सकता है।
नहीं तो साक्ष्य बदलेगा नहीं ना।
जिसके 150 140 प्रश्न मिल गया, सही हो गया है, वो साक्ष्य आयोग में क्यों देगा? उसका तो मेंस लिखना है। समस्या ये है कि जिनके पास प्रश्न पत्र पहले से मिल गया है वो धरना नहीं दे रहे हैं। ये हम लोग हैं जिन्हें बाद में पता लगा है कि प्रश्न पत्र वायरल हुआ है, पढ़ने वाले हैं, जिनको मिल गया है वो साक्ष्य नहीं देंगे।
आयोग
जिनको नहीं मिला है वो तो साक्ष्य दे सकते हैं।
भैया आयोग कह रहा साक्ष्य दीजिए ना। एक मिनट, मैं सीधे से जानना चाह रहा हूँ, हम आयोग को साक्ष्य देने आए हैं यहाँ पे, हम अपने हित के लिए लड़ने आए हैं।
आयोग के साक्ष्य भी दिया गया यार।
आयोग जो 4 लोग अभी अंदर गए हमारे बीच से ही, आयोग उनको चारों लोगों को ये समझा के बेटा ठीक है जाइए, हम 8-10 महीने पेपर रद्द करवा देंगे। आप मान लीजिए अभी जितने लोग पेपर लीक करवा आप उनको तत्काल नहीं पकड़ पा रहे हैं, लेकिन आपके पास ये पावर तो है ना कि आप तत्काल पेपर रद्द कर सकते हैं। आप रद्द कर दीजिए पेपर। आप बाहर आके सामने हम छात्रों के सामने आप ये बोलिए कि भाई 4, 6, 10 महीने के अंदर हम एग्जाम करवा देंगे, ऑन the camera TV के सामने रिकॉर्ड होगा, आप आके बोलिए, हम एक्सेप्ट होगा तो हम मान जाएंगे। लेकिन आप आके सामने
आयोग के कुछ अधिकारियों से आप लोगों की बात हुई है?
हमारे मतलब यहाँ से 4, 5, 6 लोग गए थे, जिनकी बात हुई, उनका आगे कहना है कि आयोग समय मांग रहा है, तो हम लोग समय 1 मिनट भी नहीं देने को तैयार है, क्योंकि आपने ये मान लिया कि एसआईटी की जांच हम करने को दे दिए हैं, अब हम सीबीआई को देंगे, सीआईडी को देंगे, जिसको देना है उसको दीजिए। अगर आपने ये बात मानी है तो इसका मतलब पेपर लीक हुआ है और ये उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग नहीं, अब उत्तर प्रदेश लीक सेवा आयोग हो गया है।
जांच के लिए देते ना, जांच के लिए देते।
जब पेपर लीक हो गया है तो सीधे सीधे निरस्त।
एक बात आप बताइए, 2016 में दरोगा वैकेंसी लीक हुई है पेपर, एसटीएफ की जांच हुई है, एक लेखपाल का लीक, दरोगा लेखपाल सब लीक हुआ है, सबकी जांच।
सर दरोगा की लीक हुई है, लेखपाल की अभी तक कोई परिणाम उसका नहीं निकला। बच्चों के तुरंत हटा देते।
एक मिनट भैया आप बताइए, सबकी जांच तो एसटीएफ की है ना, अभी तक हुआ कुछ फाइनल रिजल्ट आया, कुछ क्लियर हुआ?
सर एक
तो हम कैसे मान ले कि आयोग इसमें क्लियर करवा देगा?
आप लोगों की तरह से जो मांगे हैं वो अलग अलग हैं।
पिछला मांग न्यायिक जांच नहीं, बिल्कुल
कुछ लोग कह रहे हैं कि न्यायिक जांच की मांग कर रहे हैं आप लोग।
री-एग्जाम की मांग कर रहे हैं।
जांच की मांग कर रहे हैं। 2015 का पेपर लीक हुआ था। वर्तमान सरकार जो सत्ता में है, इसका फ्रंटल संगठन एबीवीपी लगातार हम लोगों के साथ आंदोलन में था और डिप्टी सीएम जो है तत्कालीन फूलपुर सांसद थे, वो हमारी मांग में समर्थन में आए, उनके ऊपर तक लाठी चल गई। उन्होंने कहा सीबीआई जांच होगी, जबकि उस समय की सरकार ने माना कि पेपर लीक हुआ है और पेपर रद्द किया था। हम लोग दूसरे वाले पेपर की मांग को लेकर महीनों आंदोलन चलाए और हम लोग सफल हुए। तो वो लोग बैठे हैं जो ये सब देख कर गए हैं। तो मैं माननीय डिप्टी सीएम केशव मौर्य जी से निवेदन करता हूं, जो 10 दिन से निवेदन कर रहे हैं लोग, कि इसको वो भी संज्ञान में लें और आयोग को संबंधितों को निर्देशित करें।
आपके कुछ प्रतिनिधि गए बात करने के लिए आयोग के अंदर?
जो प्रतिनिधि गए हैं उसमें आयोग चाल खेल रहा है। आयोग अपने लोगों को चाल ये खेल रहा है कि ऐसे लोग जो कभी पीसीएस का फॉर्म नहीं भरे आयोग का, उनके नेतृत्व में 4 हमारे भोले भाले बच्चों को
भैया जानते हैं, बस वही
दलाल के माध्यम से।
लेकर के चले गए।
बात,
आपको अपने साथियों भरोसा नहीं है?
हमारे साथी बिल्कुल हमारे साथी हैं, लेकिन
हमारे साथ के नहीं, हम लोग एकजुट हैं।
हमको विश्वास में लिए बिना एक दलाल जो जिसने पेपर कभी नहीं दिया है आयोग का, वो आयोग की दलाली करता रहता है। छात्र समुदाय में सर्वविदित है। वो गया, बात करके चला है, उससे कोई संतुष्ट नहीं और उसको अभी छात्रों ने भगाया है यहाँ से।
भैया लोक सेवा, ये जो है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग,
योगी जी से क्या मांग करेंगे?
योगी जी से मांग यही करेंगे, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष को ये तुरंत उनको दे कार्रवाई करने के लिए, भैया आप पेपर रद्द करवाइए और एग्जाम की डेट ला के दे दीजिए हमको, आके हम छात्रों के समक्ष।
हमारी सिर्फ
हमें अपने
करना होगा।
ऊपर एकदम विश्वास है कि लेंगे।
माननीय मुख्यमंत्री योगी जी से आग्रह है कि वो हम लोगों के समर्थन में आयोग को तुरंत सूचित करें।
ये देखिए भैया, हमारी 6 मांगे हैं, आप कैमरा में लीजिए, कैमरा लीजिए इसको। हमारी 6 मांगे हैं, आप हमारी 6 मांगों को पूरा करिए, हम वापस यहाँ से चले जाएंगे। आप लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष से निवेदन है, हाथ जोड़ के सबने निवेदन करें सर, आप बाहर आ जाइए, हम समक्ष कैमरा के समक्ष ऑन the spot आप कैमरा के सामने आके बोल दीजिए भैया पेपर रद्द कर रहे हैं हम, री एग्जाम डेट जो हम आपको दे रहे हैं उसके बाद हम वापस चले जाएंगे यहाँ से। लेकिन जब तक ऐसा नहीं होगा, ऐसा नहीं होगा, हम लोग नहीं जाने वाले सर। भूखे पेट पड़े, भूखे पेट पड़े सर, हालत खराब हो जाती है बैठते बैठते, 8-8 10-10 घंटा
पढ़ने वाले धरना दे रहे हैं, जो लीक कराए वो नहीं धरना
10-10 घंटा पढ़ के 12-12 घंटा पढ़ के दिए पेपर।
17 मार्च को बच्चों का पीसीएस का पेपर है, उसके बाद फिर क्या करेंगे? अगर
ये रिजल्ट मिलता है, ये रिजल्ट मिलता है,
इमोशनल थोड़ा संभालिए अपने आप।
ये रिजल्ट मिलता है सर, इतना पढ़े, इतना पढ़ने के बाद जब रिजल्ट आता है paper leak होता है। कौन सुने, घर पे कैसे जाए, घर पे नहीं जा सकते हम लोग, हम लोग घर पे नहीं जा रहे, घर पे क्या दिखाया कि paper leak हो गया आप लोगों का, कैसे विश्वास दिलाए सबको सर। अरे हम पढ़ते, हमारे साथ जो हमारे पार्टनर रोज आते हैं ना कि हम लोग 12-12 13-13 घंटे बैठे रहते, कुर्सी से हटते नहीं, एक टाइम का आगे पढ़ा हूँ। क्या लगता है अंबानी अडानी के बेटे नहीं हम कि पढ़े ना पढ़े कुछ नहीं चल जाएगा, सब किसान के बेटे हैं। नहीं होगा सिलेक्शन तो कहाँ जाएंगे बताइए। 4 साल से ही तो पढ़ रहे, चीज की तैयारी करें, उसके बाद ये रिजल्ट मिलता है। सुबह से भूखे पेट मर रहे हैं, अभी तक कोई इफेक्ट पड़ा अंदर? कोई इफेक्ट नहीं पड़ा सर,
कोई इफेक्ट नहीं पड़ा है।
और लाज में सब पेपर
समझना चाहिए सर, 90% लड़के डर के बाहर नहीं आ रहे हैं, लेकिन हम क्लियर सर, सब मर जाएंगे। देखिए अपने हित की लड़ाई लड़ेंगे, लेकिन अपने हित की लड़ाई लड़ेंगे तभी जाएंगे यहाँ से।
लड़ेंगे, हम लोग हम लोगों का ये मानना नहीं है कि
10 लाख से अधिक परीक्षार्थियों ने इस परीक्षा में हिस्सा लिया था और 411 पदों के लिए परीक्षा आयोजित की गई थी। उसके बाद paper leak होने की खबर सामने आने के बाद परीक्षार्थी सड़क पर हैं। क्या किस तरीके से आप लोग परेशान हैं?
हम लोग बहुत परेशान हैं, दिन रात मेहनत करते हैं कमरे में और पता चलता है paper leak हो गया है। माननीय अध्यक्ष जी से बोलिए कि बाहर आए, सबको आश्वासन दे, पेपर रद्द करें, डेट बताएं हम लोग का कब होगा और हम लोग फिर से एग्जाम देंगे। हम लोग दिन रात एक करते हैं, यहाँ लोग नकल मार के पैसा दे के क्वालिफाई करेंगे और हम लोग 2-3 महीना बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करेंगे। उनको बताना होगा रिजल्ट निकले या ना निकले, लेकिन हम लोग की तैयारी है।
अभी तो रिजल्ट निकला नहीं है,
बाद में क्या भरोसा, 2017 में भी ऐसा हुआ था, लेकिन क्या हुआ उसके बाद? कोई आया क्लियर हुआ? हम लोग को कुछ नहीं चाहिए।
ना कट ऑफ जारी करते हैं, ना कुछ जारी करते हैं।
कमेटी बैठी है, वो जांच करे, अपराधियों को पकड़े, उनको दंड दे। नहीं, आप दंड दीजिए, आपको जो करना है आप कार्रवाई करिए, आपका पेपर रद्द करिए, हम लोग को आश्वासन दीजिए।
पहले परीक्षा
SIT गठित की है तो
हम लोग को आश्वासन दे।
आयोग की तरफ से कही जा रही है कि साक्ष्य पहले उपलब्ध करा दे, उसके बाद
साक्ष्य उपलब्ध करा दे, कौन जाएगा।
उस दिन दिखा दिए गए थे।
आप नाम पूछे, मोबाइल नंबर पूछे, है ना?
उपलब्ध कराएंगे।
नहीं, आप कह रहे हैं कि आप सामने आइए, कौन लड़का अपना जीवन बर्बाद करने जाएगा?
जी।
आप नाम मांग रहे हैं, आधार मांग रहे हैं, मोबाइल नंबर मांग रहे हैं। अगर आगे आप उसके घर भी भेज देंगे नोटिस, कल के दिन आप उसके घर नोटिस भेजेंगे, पेरेंट्स को भी परेशान करेंगे। हाँ, एक लड़का अगर बता रहा है तो आपका काम है खोज करना। आप कमेटी बैठाए हैं, आप जांच करिए, अपराधी पाए जाएंगे आप उसको दंड दीजिए। वो प्रोसेस नहीं, वो प्रोसेस लंबा है, है ना?
पहले छात्रों पे मुकदमा
वो प्रोसेस लंबा है, आप उसको करिए, उसमें हम लोग को कुछ नहीं करना है। पेपर में अगर धांधली हुआ है, बृहद स्तर पे हुआ है, बहुत लड़कों के व्हाट्सएप पे गया है, टेलीग्राम पे गया है, 2-3 दिन पहले शेयरिंग हुआ है, सबको बताया गया है कि ये क्वेश्चन तैयार कर लो, आप उसको निरस्त करिए।
बहुत सारे बच्चों की जो परीक्षार्थी हैं उनकी एज भी निकल रही होगी इससे तो।
बहुत मैं 35 साल की हूँ, मैं कब से इंतजार कर रही हूँ, अब दूंगी, अब दूंगी, अब होगा, अब होगा, कब होगा, कब होगा एग्जाम?
जी। 4-4 साल पे तो सर ये वैकेंसी निकलती।
अध्यक्ष महोदय जी से बोलिए, वो आए, आश्वासन दे हम लोग को, हम लोग एग्जाम देंगे, दोबारा एग्जाम देंगे, हम लोग मेहनत करेंगे, दोबारा से मेहनत करेंगे, हम लोग दोबारा मेहनत करेंगे, हम लोग कर्म करने के लिए तैयार हैं, लेकिन हम लोग धांधली बर्दाश्त नहीं करेंगे, अब नहीं करेंगे बर्दाश्त,
हम लोग की एक मांग।
बहुत बर्दाश्त किए दीदी, बहुत बर्दाश्त किए, अब नहीं होने वाला है।
धांधली बर्दाश्त नहीं करेंगे। आप UPPSC का पैटर्न फॉलो करिए, अमेरिका से पेपर मंगवाइए, आप जैसा पैटर्न करेंगे हम लोग को कोई आपत्ति नहीं है, लेकिन हम लोग धांधली बर्दाश्त नहीं करेंगे।
आप एक बात बताइए, लीक न कराइए, फेल कराइए, एग्जाम फेल करा दिए बस।
उनसे बोलिए आए, आश्वासन दे सबको। हम लोग बहुत डिस्टर्ब है, बीपी लो चल रहा है जब से पेपर हुआ है, बहुत परेशान है हम लोग।
भैया एक सेकंड ये बताइए, रुक जाओ रुक जाओ रुक
आप बोलिए माननीय अध्यक्ष जी से, बहुत तकलीफ में हम लोग का पूरा जीवन टिका है इस एग्जाम से।
योगी जी से क्या कहना चाहेंगे आप?
योगी जी से कहते हैं कि आप बहुत न्याय के निष्पक्ष न्याय करते हैं, हम लोग की न्याय करिए, हम लोग के साथ आप न्याय करिए। हम लोग बहुत तकलीफ में है, कितने लोग की जिंदगी बर्बाद हो रही है, कब तक हम लोग के पेरेंट्स देंगे पैसा? एक स्टूडेंट घर में रूम में किस तरह Prayagraj में रहता है, कैसे रहता है, आप बोलिए। अब कुछ नहीं कहना, योगी जी हम लोग की बात सुनेंगे क्योंकि वो हम लोग के लिए ही है, है ना, वो न्याय के लिए ही है।
पानी लिया है, पानी।
बहुत सारे परीक्षार्थी ऐसे हैं जो इस समय आप देख सकते हैं कि उनकी आंखों में आंसू हैं, बेहद निराश हैं, परेशान हैं और उनकी आखिरी उम्मीद उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री yogi adityanath से है। उनका कहना है कि योगी जी जरूर उनकी बात सुनेंगे और इस परीक्षा को निरस्त कराएंगे ताकि किसी भी तरह इन बच्चों का भविष्य सुरक्षित रहे, बना रहे। दिनेश सिंह, TV9 UP, Prayagraj.